Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करें क्वेश्चन नंबर सेकंड का आपका जो बचा हुआ थर्ड पार्ट है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड का, ठीक है, जो कि आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, इसका आपका बचा हुआ थर्ड पार्ट, ठीक है, क्या है लिग्यूल, ये क्या होता है ये आपने बताना है। इससे पहले हमने पढ़ा था, फर्स्ट में आपसे पूछा गया था कि आपका जो एपोगैमी क्या होता है, सेकंड में एपोस्पोरी क्या होता है एंड थर्ड में आपका लिग्यूल क्या होता है, ठीक है। तो इन सब पे हमने क्या लिखनी थी, एक टिप्पणी लिखनी थी, ठीक है, एक शॉर्ट नोट लिखना था। तो दो हमने पढ़ लिए। आज हम सेकंड क्वेश्चन का थर्ड पार्ट जो आपका बचा हुआ है इसके बारे में हम बात करेंगे, लिग्यूल क्या होता है, ठीक है। तो ये जो आपका लिग्यूल होता है ये आपका वाटर अब्जॉर्बिंग स्ट्रक्चर होता है। क्या होता है? वाटर अब्जॉर्बिंग स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। वाटर अब्जॉर्बिंग स्ट्रक्चर मतलब ये पानी को सोखने की क्षमता रखने वाला एक संरचना ऐसी जैसी होती है, ठीक है, जस्ट लाइक गोल या हम कह सकते हैं बल्ब फुट के समान। और जिससे ये क्या करता है, जिसके कारण जो आपकी पत्तियां होती हैं या तने होते हैं वो कैसे रहते हैं, मॉइस्ट रहते हैं। कैसे रहते हैं? मॉइस्ट रहते हैं, ठीक है, या हम कह सकते हैं कि वो नम बने रहते हैं इसी के कारण, ठीक है। तो कह रहा है लिग्यूल वास्तव में सिलेजिनेला, किसका? सिलेजिनेला में पाई जाने वाली एक झिल्ली नुमा संरचना है। किसमें? मोस्टली सिलेजिनेला में ये आपको देखने को मिलती है। और ये क्या है, एक आपकी झिल्ली नुमा संरचना है। कह रहा है जो सदैव पत्ती के कक्षक में उपस्थित रहती है। किसमें? पत्ती के कक्षक में जो आपको देखने को मिलती है। इसकी मोटाई केवल एक या दो सेल होती है। कितनी होती है? एक या दो, मतलब एक सेल की बनी होगी या आपकी ये दो सेलों इतनी मोटी होगी, ठीक है। इसकी संरचना को दो भागों में बांटा जा सकता है। अब किस तरह से इसकी संरचना होती है वो आपने देखनी है, ठीक है, कौन कौन से भाग मिलकर इसको बनाते हैं, इसकी संरचना करते हैं। सबसे पहले आपका ग्लाइसोपोडियम, क्या है आपका ग्लाइसोपोडियम की अगर हम यहाँ पर बात करें तो कह रहा है यह एक बल्बस फुट जैसी संरचना है। कैसी? बल्बस फुट जैसी संरचना है, या हम कह सकते हैं कि इसको बल्ब पैर, मतलब बल्ब के समान एक पैर की आकृति जैसी ये संरचना है जो लिग्यूल के आधार पर उपस्थित होती है। क्या चीज? ग्लाइसोपोडियम, ठीक है। किसकी तरह होता है ये? बल्बस फुट जैसी एक संरचना होती है जो कहाँ होता है? लिग्यूल के आधार पर उपस्थित होता है, ठीक है। क्या होता है? लिग्यूल के आधार पर लगा रहता है। यह बहुकोशिकीय भाग है। कैसा है ये आपका? मल्टी सेलुलर है। कैसा है? मल्टी।
सेलुलर भाग है ये, ठीक है, ग्लाइसोपोडियम, जो सदैव तने में पाई जाने वाली ग्लोसोपोडियल कैविटी में धसा रहता है। तनों में आपकी एक कैविटी पाई जाती है या आपकी एक गुहा पाई जाती है। क्या पाई जाती है? गुहा, जिसे कहते हैं ग्लोसोपोडियल। क्या? ग्लोसोपोडियल। उसी में आपका ग्लाइसोपोडियम धसा रहता है, ठीक है। कहाँ धसा रहता है? ग्लोसोपोडियल में, जो पोडियम में जो आपका ग्लाइसोपोडियम धसा रहता है, ठीक है। सेकंड पार्ट क्या है? दूसरा भाग कह रहा है कि बॉडी ऑफ लिग्यूल, यानी कि लिग्यूल का जो बॉडी है, उसका जो शरीर है वो किस तरह का होता है, कैसे बना होता है। कह रहा है लिग्यूल का यह भाग सदैव हवा में उपस्थित रहता है। कहाँ रहता है? आपका हवा में प्रेजेंट रहता है, ठीक है। और यह पतला एवं झिल्ली नुमा होता है। कैसा होगा आपका? पतला होगा और उसके ऊपर से क्या होगी? आपकी एक लेयर लगी होगी, ठीक है, मेम्ब्रेन, ठीक है, किसकी? झिल्ली लगी होगी। यह माना जाता है कि लिग्यूल जल का अवशोषण करने वाले अंग के रूप में कार्य करता है। किसकी तरह कार्य करता है भाई? जल के अवशोषण के रूप में अंग की तरह ये क्या करता है? कार्य करता है, ठीक है, यानी कि जल का अवशोषण करने का कार्य करता है कौन? लिग्यूल, ठीक है, जैसा अभी हमने देखा था। लेकिन यह संभवतः, यह संभावना निराधार है, इसका कोई आधार नहीं है, ठीक है, कोई आधार नहीं है कि ऐसा ही होता है, लेकिन निराधार है, ठीक है, लेकिन इसको माना जाता है, संभावना जो है ये निराधार है, इसका कोई आधार नहीं है। वास्तव में लिग्यूल का वास्तविक कार्य हमें आज भी ज्ञात नहीं है। लिग्यूल क्या काम करता है, लिग्यूल का क्या कार्य होता है, ये अभी पता नहीं है, ठीक है। ये क्या है, एक आपकी निराधार संभावना है, ठीक है, कुछ पता नहीं है अभी भी कि जो आपका लिग्यूल होता है वो क्या काम करता है। ये ऐसा मान लिया है कि लिग्यूल क्या करता है, जल अवशोषण करने वाले अंग की तरह कार्य करता है, लेकिन ये आपका पूरा अभी जो है ऑथेंटिक नहीं है, ठीक है, सत्य जो है जानकारी नहीं है। तो इस तरह से आपका सेकंड क्वेश्चन फर्स्ट यूनिट का जो यहाँ पर कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.